हैलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सभी तो आज हम चल दिये हैं पैलिट बाबा तक घुमने के लिए यह मंदिर बिहार के रोतास जिला के सासाराम में पढ़ता है और चलिए हम लोग चलते हैं देखते हैं क्या क्या है इस मंदिर के खासियत तो हम मंदिर के पास आ गए हैं देखें सबसे पहले मंदिर के गेट तक ही देखेंगे कि आप लोग यहाँ पर बहुत ही बड़ा सिव मंदिर है यानि सिव भगवान का फोटो है आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा सिव भगवान का मंदिर है यह अब हम चलते हैं अंदर मंदिर में परवेश्ट करते हैं अब मंदिर में परवेश्ट कर रहे हैं देखिए यहां पर बहुत ही सारा मुर्टिया है यहां पर देखिए बहुत बड़ा राम भगवान का भी मंदिर है इतना बड़ा राम भगवान का भी मुर्टि है यहां देखिए गनेश भगवान है यहां पर देखिए यहां पर पिदेश का भी लोग आते हैं और यह पर्याटनों के लिए बहुत ही अकर्शक जगह है देखिए आप पर विटेश के भी लोग है यहां पर जाने के बाद आप लोग को बहुत ही अच्छा लग गया तो एक बार आप लोग भी आईए और देखिए यहां पर यहां मंदीर बिहार के रोहतास जील्या में पढ़ता है और रोहतास में सासारा में एक जगह है वही पर यहां मंदीर पढ़ता है जिसका नाम है पाइलेट बाबा देखें यह कालिमा है हम लोग यहां पर साम के टाइम है इसलिए यहां पर उतना पिछा नहीं दिख रहा है और साम पे टाइम भी आप लोग देख सकते हैं इतना ज़्यादा भीड़े तो सुवा में कितना ज़्यादा भीड़ होता होगा साम में भी यहां पर बहुत ही अच्छा लगता है कितने के लिए बहुत है अच्छा जगा है जैसे कि आप लग देख सकते हैं यहां पर हाथी बनाया गया है दो एक वाइट और एक बलाएक यहां पर बुद्ध भगवान का बहुत ही बड़ा मंदीर है और आप लोग अंदर लेकर चलते हैं और दिखाते हैं बुद्ध भगवान का बहुत ही बड़ा मंदीर मैसे अनदर और यहां पर स्वंकरजी है। और इसके पीछे में बाड़ा शुकिया है यह पिछे में छोटा शुकरजी है और आगे में बहुत ही बाड़ा संकरजी है कि यहां पर रात में साफाई हो रहा है तो यहीं लोग शेड़ी लेकर जा रहे हैं कि यहां पर प्रेंट हो रहा है मंदिर का कि यहां पर जारना है यहां पर सेनिक बनाया गया है कि यहां पर गड़ेश भावान का भी मंदिर है कि यहां परोड़ेश कि यहां पार जाया है कि यहां परनाया है देखे हैं परहें पुद्वागान का बहुत हैं बड़ा मंदिर यदा कि कितना उच्छा मेहबुद भागवान का है और फिर्पास लेकर चलते हैं और दिखाते हैं आप लोग को कि रात में इतना अच्छा दिख रहा है तो दिन में कितना अच्छा दिखता होगा कितना आप व्यग सफले में जच्छा दिख रहा हैं देखिए बुद्ध भवान की किनारे का यह जगा है यहाँ पर आने के बाद आप लोगो एकदम सांती महसूस होगा देखिए बुद्ध भवान के मंदित के दूसरे साट भी यहीं जैसा है कि अजया देखिए बुद्ध भी यहीं जैसा है और भी अंदर आप लोगो लेकर चलते हैं और दिखाते हैं अंदर में भी बहुत चीज है कि अजया देखिए बुद्ध भी यहीं जैसा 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 है खरगोस पाला गया है आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा प्यारा खरगोस है देखिए यहीं पर बतक भी है और इन सब को पानी पीने के लिए भी बनाय गया अंदर ही देखिए इतना बड़ा बड़ा है बतक कि अजया देखिए बड़ा है कि अजयां आप बड़ा है कि देखिए यहां पर रिसिल मुनी को बनाया गया है देखिए आप पाइलेट बाबा का मंदिर है और कितना अच्छा से सजाया गया है हम लेकर चलते हैं और पाइलेट बाबा को दिखाते हैं कि देखिए यह संकर भगवान है यह संकर भगवान कितना अच्छा लग रहे हैं और निच्चे में बासाब है गोगल में गड़ेश भगवान देखिए यह पाइलेट बाबा का है और दोनों तरफ ही रन बनाया गया है देखिए बुच भगवान कि देखिए यह संकर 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 भगवान देखे अबाई सजा रहे हैं और यहां पर जारना भी है देखे जारना से पानी गिर रहा है पर यह देखे फूलों से सजाया भी जा रहा है देखे बास आप अबेखे शंकर्डी कितना बड़ा है बहुत ही बड़ा संकर्ड भगवान का मन या मुर्ति है और उसके बगल में यह राम भगवान का है तो यह वीडियो आप लोग को कैसा लाग प्रमेंट दो बताएगे जा मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थांक्स झाल झाल झाल